nagpur महानगर पालिका एवं भारतीय वैद्यक समन्वय समिति संचालित श्री आयुर्वेद महाविद्यालय संगरीन पकवासा समन्वय रुग्णालय तथा मैत्री परिवार के संयुक्त तत्वाधान में एक सौ छत्तीस बेड का कोविड उन्नीस आरोग्य केंद्र का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी हाथों किया गया। इस समय भारतीय वैदिक समन्वय समिति अध्यक्ष सुरेश शर्मा एवं सचिव डॉक्टर गोविंद प्रसाद उपाध्याय ने आभार माने। इस समय विधायक मोहन मते, महापौर दयाशंकर तिवारी और अन्य भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी मुख्य रूप से उपस्थित थे। शहर में corona मरीजों का आंकड़ा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। शहर में मरीजों को बेड नहीं मिल रहे थे, भारी किल्लत मरीजों को हो रही थी, ऑक्सीजन की भी समस्या मरीजों को हो रही थी, जिसे देखते हुए मरीजों को ऑक्सीजन सिलेंडर, बेड और इलाज आदि के लिए परेशान न होना पड़े, इसलिए गुरुवार को शहर के श्री आयुर्वेदिक विद्यालय में एक सौ छत्तीस बेड का कोविड केंद्र का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के हाथों किया गया।
श्री आयुर्वेद विशेष रूप से उसके अध्यक्ष सुरेश शर्मा जी हैं, उनके सभी सहयोगी, मैत्री परिवार के माननीय चंदू पेंडके और संजय भेंडे जी और nagpur महानगर पालिका के महापौर दयाशंकर तिवारी और हमारे आयुक्त राधाकृष्णन जी और उनके सभी सहकारियों को मैं धन्यवाद देता हूं कि हमारे यहाँ की परिस्थिति बहुत ख़राब हुई है। लोग हॉस्पिटल के बाहर मर रहे हैं विदाउट ऑक्सीजन, एडमिशन के लिए जगह नहीं है और ये अभी सेकंड वेव है, अभी थर्ड और फोर्थ वेव आएगी तो क्या होगा भरोसा नहीं है। ऐसे स्थिति में ऑक्सीजन की व्यवस्था करना और इसके साथ इस प्रकार के अस्पतालों की आवश्यकता थी। मैं सुरेश जी को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने सहयोग किया और मैत्री परिवार को भी अभिनंदन करूंगा कि उन्होंने जिम्मेदारी ली और महानगर पालिका ने विशेष रूप से मेश्राम साहब ने इसमें ध्यान देकर ये सब काम जल्दी से कराया है। तो हमारे महापौर, आयुक्त और उनके सभी अधिकारियों को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। इससे काफ़ी राहत मिलेगी और यहाँ काफ़ी लोगों की सेवा भी उनको प्राप्त होगी।
एक सौ एक सौ छत्तीस बेड सर।
तो एक सौ छत्तीस बेड का निर्माण हो रहा है। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ दयाशंकर जी आपको इस बहाने।
सर, आपण आयुर्वेदिक काढा आणि एक नॅचरोपॅथीचं पण.
इसके साथ साथ आयुर्वेदिक और नेचुरोपैथी की भी ट्रीटमेंट एडिशनल जो यहाँ के डॉक्टर है वो भी पेशेंट को देने वाले हैं। निश्चित रूप से उसका भी फ़ायदा होगा, उनको भी मेरे बहुत बहुत धन्यवाद।
इस कोविड केंद्र में corona मरीजों को ऑक्सीजन सिलेंडर की सुविधा भी दी जाएगी। यहाँ पर मरीजों की पहले स्क्रीनिंग की जाएगी, जिसके बाद ऑक्सीजन टेस्ट किया जाएगा। उसके बाद मरीजों को यहाँ भर्ती किया जाएगा। साथ ही मरीजों को यहाँ पैथोलॉजी की सुविधा भी मिलेगी। ऐसी जानकारी डॉक्टर जयकृष्ण छगवानी द्वारा दी गई है।
आयुर्वेद महाविद्यालय संलग्नित पकवासा समन्वय रुग्णालय उसके बाद में महानगर nagpur महानगर पालिका और मैत्री परिवार, इनके संयुक्त विद्यमान से यहाँ पे एक D C S C centre चालू हो रहा है। Dedicated Covid hospital health centre चालू होने जा रहा है। एक सौ छत्तीस बेड पूरे हैं यहाँ पे, लेकिन हंड्रेड बेड जो है हमारे ऑक्सीजन के हैं और छत्तीस बेड रहेंगे जो नॉन कोविड के हैं। तो ट्रीटमेंट जो है ये एक दो दिन में हमारा यानी चालू होने वाला है, स्टेप बाय स्टेप चालू कर रहे हैं हम लोग। और इसके साथ में हमारी विशेषता ये है कि मैं जानता हूँ कि nagpur में भी बहुत सारे यानी सी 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 सेंटर है, D C S C centre है, लेकिन हमारी विशेषता ये रहेंगी कि हमारा आयुष निर्देशित जो काढ़ा है आयुर्वेदिक पद्धति से बनाया हुआ, वो एक अलग से हम यहाँ से यानी पेशेंट को यानी प्रोवाइड करने वाले हैं। साथ में जो प्राणायाम है वो भी यहाँ रहेगा और फिजियोथेरापी का कोई अगर पार्ट आता है तो वो भी फैसिलिटीज यानी पेशेंट को रहेंगी, हमारे तरफ से यानी उनको दिया जाएगा।
nagpur महानगर पालिका द्वारा समर्पित कोविड नाइन्टीन केंद्र श्री आयुर्वेद महाविद्यालय, जो भारतीय वैद्यक समन्वय समिति द्वारा संचालित है, पकवासा समन्वय रुग्णालय एवं मैत्री परिवार के संयुक्त तत्वाधान में यहाँ आज माननीय केंद्रीय मंत्री आदरणीय गडकरी साहब, मेयर साहब के द्वारा यहाँ पर उद्घाटित किया गया। श्री आयुर्वेद महाविद्यालय पकवासा समन्वय रुग्णालय में जो भी रुग्ण यहाँ भर्ती होंगे उनको ऑक्सीजन की जो कमी इस वैश्विक महामारी में मिल रही है उसकी पूर्ति करने का पूरा प्रयास है। हमारे साथ यहाँ श्री आयुर्वेद महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर मोहन येवले सर उपस्थित है। वे आपको जानकारी देंगे कि हम इस ऑक्सीजन पूर्ति के साथ में भी आयुर्वेद द्वारा हम उनको और क्या सुविधाएं यहाँ पे उपलब्ध करा पाएंगे।
Harsha Chhangani, together we can और एन एम सी के माध्यम से आई हूँ यहाँ पर। इसका इनिशिएटिव लेने में बहुत बड़ा एन एम सी का और हम लोगों का हाथ रहा है, क्योंकि बढ़ते हुए कोविड पेशेंट्स को देखते हुए बेड्स की नॉन अवेलेबिलिटी होने की वजह से हमने ये सिर्फ सर्च किया कि कहाँ पे जो ऑलरेडी कॉलेजेस है वहाँ पे हम लोग हॉस्पिटल को इस्टेब्लिश कर सकते हैं, कोविड हॉस्पिटल को। तो मैत्री परिवार के तत्वाधान में हमको श्री आयुर्वेदिक के अलावा कोई अच्छा विकल्प दिखा नहीं। यहाँ के स्टाफ भी बहुत हमारे साथ सपोर्टिव थे, तो इनकी मेहनत से और हमारे सहयोग से ये कॉलेज आज कोविड हॉस्पिटल है। आशा करती हूँ कि बहुत से कोविड पेशेंट्स को यहाँ से लाभ मिलेगा।
डॉक्टर अर्चना दाचेवार, विभाग विभाग प्रमुख, काय चिकित्सा डिपार्टमेंट. आपल्याकडे जो corona व्याधी आहे त्यामध्ये त्या रुग्णांचं शारीरिक बलपेक्षा पहिले मानसिक बल हे खचलेलं असते. त्यामुळे आम्ही आमच्या सेंटरवर सर्वप्रथम त्यांना काउन्सिलिंगसाठी प्रयत्न करणार आहे. आणि आमच्या प्राचार्य सरांनी जसं सांगितलं, आयुर्वेदिक काढा, आयुर्वेद ग्रंथांमध्ये भरपूर प्रकारचे इम्युनिटी वाढवणारे काढे सांगितलेले आहे, त्यापैकी आम्ही एक काढ्याचा उपयोग करणार आहे आणि त्याचा डाटासुद्धा आम्ही ठेवणार आहे. त्यानंतर फिजिओथेरपी पण करणार आहे. आणि महत्त्वाचं म्हणजे corona हा प्राणवाह स्रोतसाशी संबंधित व्याधी आहे, रेस्पिरेटरी सिस्टीमशी. त्यामुळे प्राणवाह स्रोतसासाठी प्राणायाम हे ग्रंथामध्ये उत्तम सांगितलेलं आहे. तर ज्या रुग्णांवर आम्ही प्राणायाम करू शकतो त्या रुग्णांवर आम्ही प्राणायामसुद्धा करणार आहे. म्हणजे corona व्याधीसाठी ज्या चार गोष्टी सांगितलेल्या आहेत, जसं आयुर्वेद आणि ॲलोपॅथी याचा संगम हा आमच्या हॉस्पिटलमध्ये होणार आहे. त्यामध्ये मानसिक बल वाढ वाढवण्यासाठी काउन्सिलिंग, प्राणायाम, आयुर्वेद चिकित्सा, ॲलोपॅथी चिकित्सा असं ह्या चारही चिकित्सा आम्ही आमच्या महाविद्यालयामध्ये, आमच्या रुग्णालयामध्ये करणार आहे. त्यामुळे आमचा असा प्रयत्न राहील की आमच्या रुग्णालयामधून प्रत्येक पेशंट हा बरा होऊन जावं आणि कोरोनाची संख्या ही कमी व्हावं अशीच आमची अपेक्षा आहे. आणि आमच्या सेंटरचं नाव हे उत्कृष्ट असावं. ह्या सगळ्याही आता ॲलोपॅथी ट्रीटमेंट चालू आहे, पण हे कॉम्बिनेशन शहरामध्ये मला वाटत नाही की कुठे सुरू असेल, ते आमच्याकडे करण्याचा आमचा प्रयत्न आहे आणि त्याला आम्हाला यश यावं असं म्हणजे परमेश्वराला प्रार्थना करते. आणि आम्ही हॉस्पिटल जरी काढलं तरी हे हॉस्पिटल सतत सुरू राहावं अशी आमची इच्छा नाही, कारण corona पेशंट हे आपल्या नागपुरातून आणि भारतातून कमी व्हावेत आणि सेवा देऊन आपण या रुग्णांना बरं करावं असं अशी आमची इच्छा आहे.
इस कोविड केंद्र में मरीजों को एलोपैथी और आयुर्वेदिक दोनों कॉम्बिनेशन कर उपचार किया जाएगा। साथ ही मरीजों को प्राणायाम जैसे योग भी यहाँ करवाया जाएगा। सभी सुविधाओं से लैस यह कोविड केंद्र आने वाले दो दिनों में शहरवासियों की सुविधा में शुरू होगा।
nagpur महानगर पालिका आयुर्वेदिक कॉलेज, श्री आयुर्वेदिक कॉलेज और मैत्री परिवार के समन्वय से जो है आज यहाँ पे कोविड अस्पताल की जो निर्मित की गई है, क्या बताना चाहोगे? केंद्रीय मंत्री गडकरी जी के हाथों इसका उद्घाटन किया गया है। कितने बेड का ये यहाँ पे कोविड रोगियों को सुविधा मिलेगी?
एक सौ छत्तीस बेड का यह हॉस्पिटल है। श्री आयुर्वेद कॉलेज का यह पूरा हॉस्पिटल है। nagpur महानगर पालिका को इस कोविड के कार्यकाल में सामान्य नागरिकों के हित के लिए उन्होंने संचालन करने की अनुमति दी है। महानगर पालिका ने यहाँ ऑक्सीजन की लाइन लेइंग की है। ऑक्सीजन की व्यवस्था महानगर पालिका कर रही है। Doctors, medical staff, paramedical staff, इसकी नियुक्ति महानगर पालिका ने की है। उसका मानधन महानगर पालिका देगी। यहाँ व्यवस्थापन जो सहयोग है मैत्री परिवार के संजय भिंडे जी, प्रमोद पेंडके जी, उनकी टीम करेंगे। माननीय मेश्राम जी महानगर पालिका के उनके नेतृत्व में यहाँ पर कार्य हुआ। यहाँ कार्य संपादन कराने में यहाँ के मैनेजमेंट आदरणीय सुरेश शर्मा जी, आदरणीय डॉक्टर उपाध्याय जी, साथ ही साथ में कॉलेज के प्रिंसिपल येवले सर, दासीवार मैडम, यहाँ के समस्त कर्मचारियों ने बहुत अच्छा सहयोग दिया। इसलिए सात दिन के अंदर हम इस हॉस्पिटल को इस योग्य ला सके। महानगर पालिका के माध्यम से यहाँ औषधि से लेकर के संपूर्ण उपचार निःशुल्क की व्यवस्था की गई है। एक सौ छत्तीस बेड में से पच्चीस बेड आज हम चालू करेंगे, एक दो दिन में पचास बेड और आने वाले सप्ताह में पूरे एक सौ छत्तीस बेड को हम लोग यहाँ कार्यान्वित करेंगे।
यहाँ पे ऑक्सीजन या वेंटिलेटर जैसी सुविधा जो है, जो हाई रिस्क पेशेंट रहते हैं उन्हें दी जाएगी।
ऑक्सीजन सभी एक सौ पाँच बेड को ऑक्सीजन दी गई है और यहाँ पर पाँच बायोपैक मशीन है, जिसे हम छोटा वेंटिलेटर कहते हैं या एन आई वी कहते हैं, उसकी भी व्यवस्था यहाँ की गई है, उसकी व्यवस्था यहाँ की गई है।
इसके लिए जो पेशेंट से कुछ शुल्क आकारा जाएगा?
निःशुल्क है, आम नागरिकों के लिए निःशुल्क है। ये महानगर पालिका का हॉस्पिटल होने के कारण यहाँ किसी प्रकार की न औषधि की न सुविधा की किसी प्रकार का शुल्क नहीं लिया जाएगा।
धन्यवाद। तो महानगर पालिका द्वारा जो सुविधा दी जाएगी वो निःशुल्क होगी और जल्द ही ये हॉस्पिटल nagpur वासियों के लिए खुला होगा। कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ मैं Kshitija Deshmukh, B C N news Nagpur.